तीवी की बेहत खुबसूरत और ग्लेमरिस एक्ट्रेस मौनी रॉय का आज जन दिन है। इन दिनों उनका करिया बुलंदियों पर है। उन्होंने नागिन बनकर दर्शकों के दिलों पर राज किया। यह उनकी मेहनत का ही नतीजा है कि वह आज घर-घर में पहचानी जाती है। जल्थी टीवी की ये नागिन बॉलिवुड में डेब्यू करने जा रही है। अक्षय कुमार की फिल्म गोल्ट से वह फिल्मी दुनिया में छा जाने को तयार है। फैंस उन्हें नई पारी की शुरुआत के लिए धेरो शुब कामनाएं दे रहे हैं। जहां उनका करिया उन्चाईयों को चू रहा है, वहीं उनके खास रिष्टों के उनसे जुदा होने की भी खबरें आ रही हैं। हाल ही में बॉयफरिंग मुहित रहना के साथ उनके ब्रेकप की खबरों ने खूब सुर्खिया बटोरी। इस कपल के इंस्टाग्राम और ट्विटर पर एक दूसरे को अनफॉलो करने की चच्चा के बाद ब्रेकप की खबर को जोर मिला। मौनी ने इंस्टाग्राम और ट्विटर पर मुहित को अनफॉलो करने के साथ एक और चौका देने वाला काम किया है। मौनी ने मुहित के साथ शेर की हुई तस्वीरों को डिलीट कर दिया है। बता दे, मौनी राय और महादेव मुहित रहना लंबे समय से डेट कर रहे हैं। टीवी शो देवों के देव। महादेव के सेट पर दोनों के बीच प्यार शुरू हुआ। सीरियल में मुहित महादेव और मौनी सती के रोल में थी। दोनों की ओन स्क्रीन केमिस्ट्री ने सभी का ध्यान अपनी तरफ खीचा। कुछ समय पहले भी टीवी की इस फेवरेट जोडी के ब्रेक अप की खबर आई थी। कहा गया था कि दोनों एक दूसरे के साथ एड़जस्ट नहीं कर पा रहे हैं। चर्चा यह भी थी की मौनी को अक्षय कुमार के साथ गोल्ड में काम मिलने से मुहित को जलन हो रही है। जिस पर चुप्पी तोड़ते हुए मुहित ने कहा था कि यह एक दम बकवास है। हम दोनों के बीच सब ठीक है। लोग हमें नीचा दिखाना चाहते हैं और मौनी का नाम खराब करना चाह रहे हैं। मुझे मौनी की अचीवमेंट पर गर्व है। मुहित रहना से पहले मौनी टीवी एक्ट गौरव चोपड़ा को कई सालों तक डेट कर चुकी हैं। ये कपल लिविन में भी रहा था और इन्होंने साथ में कई टीवी रियालिटी शोज में भी हिस्सा लिया था। सभी को लगा था कि दोनों का रिष्टा शादी तक पहुँचेगा। लेकिन ब्रेक अप हो गया। दोनों आज भी एक दूसरे के सामने आने से बचते हैं। इसका नजराना पिछले सीजन के बिग बॉस में देखने को मिला था। मौनी शोँ में आई लेकिन गौरव की वजह से घर के लोगों से मिले बिना ही चली गई थी। आजकल मौनी रॉय अक्षय कुमार स्टार फिल्म गोर की शूटिंग में बिजी हैं। जिसमें वह खिलाडी अक्षय कुमार के साथ रोमेंस करती नजर आएंगी। मौनी रॉय का सल्मान खान से साथ बहत खास रिश्ता है। जिस दोरान नागिंग का पहला सीजन टीवी पर आया था। तभी से मौनी और सल्मान के बीच एक रिश्ता जुड़ गया है। मौनी को हर साल बिग बॉस में बतोर गैस्ट देखा जाता है। सेट पर सल्मान भी उनका गर्म जोशी से स्वागत करते हैं। हाल ही में जारी हुए बिग बॉस रिंग 11 के प्रोमो में मौनी को सल्मान की पडोसी बने देखा गया। सल्मान और मौनी का ये रिश्ता ना जाने क्या कहलाता है। खबरे यह भी थी कि सल्मान नहीं अक्षय स्टार गोर्ड के लिए मौनी के नाम की सिफारिश की थी। हाला की बाद में गोर्ड के मीकज ने इस खबर को खारिच कर दिया था। बहुत जल्द सल्मान खान वेहन अरपिता के पती आयुष शर्मा को बॉलिवुड में लॉंच करने वाले हैं। तब खबर आई की जीजा आयुष के अपोजित सल्मान मौनी रॉय को लेना चाहते हैं। लेकिन आयुष को भाईजान का यह आइडिया बिलकुल पंसद नहीं आया। उन्होंने टीवी की नागिन के अपोजित डेब्यू करने से मना कर दिया। मौनी रॉय वैसे तो बेहद ही खूबसूरत दिखती हैं। उनका इंडियन और ट्रेडिशनल दोनुं ही अफ्तार स्टाइल से भरपूर होता है। लेकिन फैंस के बीच उनका ग्लेम्रिस इंडियन रुप पॉपुलर है। मौनी लहंगे और साडी में बहुत ही स्टाइलिश, क्लासी और डीसंट लगती हैं।